तो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा अगला टॉपिक है, आज हम पढ़ेंगे भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं भारत के प्रमुख जीव वन्य अभ्यारण्य। ठीक है, भारत के वन्य जीव अभ्यारण्य। ठीक है, उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, यहाँ पे SSC, Railway, Bank और सभी स्टेट की एग्जाम की तैयारी कराई जाती है। अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए चलते हैं आज का टॉपिक लेकर भारत के प्रमुख वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में। ठीक है, तो राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य किस राज्य में है, संरक्षित प्राणी वहाँ पे यानी कि किस जीव जंतु को रखा गया है, ठीक है, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। चलिए, पहला पलामू, पलामू बेतला अभ्यारण्य। पहला क्या है हमारा? पलामू बेतला अभ्यारण्य। ये कहाँ है आपका? उत्तराखंड में। ठीक है, कहाँ है? उत्तराखंड में। और यहाँ पे जो आपके रखा गया है हाथी, हिरण और तेंदुए को। ठीक है, यहाँ पे क्या क्या है आपके? हाथी, हिरण, तेंदुआ। ठीक है, दूसरा है हमारा दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य। दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? झारखंड में। और यहाँ पे जो जंतु है आपके हाथी, तेंदुआ, हिरण। ठीक है, ये क्या है, किसके लिए है? हाथी, तेंदुआ, हिरण के। और कहाँ है आपका? झारखंड में। आगे है हमारा हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य। हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? झारखंड में। ठीक है, और यहाँ पे संरक्षित प्राणी क्या है आपका? चीता, भालू, सांभर। ठीक है, आगे आपका अगला कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? झारखंड में। ठीक है, और यहाँ पे संरक्षित प्राणी क्या है आपका? बाघ, नीलगाय, तेंदुआ। ठीक है, आगे आपका गिर राष्ट्रीय उद्यान। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? गुजरात। ठीक है, और यहाँ पे जो प्राणी है क्या है आपका? शेर, तेंदुआ, सुअर को संरक्षित किया गया है। ठीक है, अगला है आपका नल सरोवर अभ्यारण्य। नल सरोवर अभ्यारण्य कहाँ है आपका? गुजरात में। और यहाँ पे संरक्षित किया गया है जलीय पक्षियों को। ठीक है, जलीय पक्षियों को। आ गए हमारा कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो ये कहाँ है आपका? उत्तराखंड। ठीक है, और ये किस लिए है? हाथी, बाघ, हिरण के लिए। ठीक है, अगला है हमारा दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? उत्तर प्रदेश। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? चीता, बाघ, सांभर के लिए। ठीक है। अगला है हमारा चंद्रप्रभा अभ्यारण्य। चंद्रप्रभा अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? उत्तर प्रदेश। और ये किसके लिए संरक्षित है? चीता, भालू, सांभर के लिए। ठीक है। अगला है हमारा बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है हमारा? कर्नाटक। कहाँ है? कर्नाटक में। और ये किसके लिए है? हाथी, चीता, तेंदुआ के लिए। ठीक है। अगला है हमारा भद्रा अभ्यारण्य। भद्रा अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? कर्नाटक में। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? भालू, हाथी, हिरण के लिए। ठीक है। संरक्षित प्राणी क्या क्या है इसमें? भालू, हाथी, हिरण। ठीक है। अगला है हमारा पखोई वन्यजीव अभ्यारण्य। पखोई वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? अरुणाचल प्रदेश में। और ये किस संरक्षित प्राणी है इसमें? हाथी, हिरण, अजगर के लिए। ठीक है। आगे है हमारा सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य। सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य ये कहाँ है हमारा? हरियाणा में। और ये किसके, इसमें संरक्षित प्राणी क्या है आपके? जलीय पक्षी। ठीक है। अगला है हमारा रोहिला राष्ट्रीय उद्यान। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है हमारा? हिमाचल प्रदेश। कहाँ है? हिमाचल प्रदेश। और ये किसके लिए संरक्षित है? हिरण, भालू, तेंदुए के लिए। ठीक है। अगला है आपका सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? पश्चिम बंगाल में। और ये किसके लिए है? बाघ, चीता, हिरण के लिए। ठीक है। आगे हमारा भगवान महावीर उद्यान। भगवान महावीर उद्यान कहाँ है आपका? गोवा में। और ये किसके लिए संरक्षित है? हिरण, चूहा, शाही के लिए। ठीक है। अगला है हमारा नोंगर वाइलेम अभ्यारण्य। नोंगर वाइलेम अभ्यारण्य कहाँ है आपका? मेघालय में। और ये किसके लिए संरक्षित है? हाथी, चीता, बाघ के लिए। आगे हमारा केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ है हमारा? मणिपुर। और ये किसके लिए है? हिरण, बकरा, पक्षियों के लिए। ठीक है। आगे हमारा सोमेश्वर अभ्यारण्य। सोमेश्वर अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? कर्नाटक में। और ये किसके लिए संरक्षित है? चीता, हिरण, सांवर के लिए। ठीक है। अगला है हमारा तुंगभद्रा अभ्यारण्य। तुंगभद्रा अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? कर्नाटक में। और ये किसके लिए संरक्षित है? तेंदुआ, चीतल, चौसिंगा। ठीक है। अगला है हमारा पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य। पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? आंध्र प्रदेश। और ये किसके लिए संरक्षित है? चीता, तेंदुआ, भालू के लिए।
अगला है हमारा काबला वन्य जीव अभ्यारण्य। काबला वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? आंध्र प्रदेश। और ये किसके लिए है? हाथी, चीता, भालू के लिए है। ठीक है, आगे है हमारा मानस वन्य जीव अभ्यारण्य। मानस वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है आपका? आसाम में। और ये किसके लिए है? हाथी, चीता, भालू के लिए है। ठीक है, आगे है हमारा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? आसाम में। और ये किसके लिए है? चीता, गेंडा, सुअर के लिए। ठीक है, अगला है हमारा घाना पक्षी विहार। घाना पक्षी विहार कहाँ है हमारा? राजस्थान में। और ये किसके लिए है? सांभर, हिरण, सुअर के लिए। ठीक है, आगे है हमारा रणथंभौर अभ्यारण्य। रणथंभौर अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? राजस्थान। और ये किसके लिए है? चीता, बाघ, शेर के लिए। आगे हमारा कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? राजस्थान। और ये किसके लिए है? चीता, नीलगाय, भालू के लिए। ठीक है, आगे हमारा पेंच राष्ट्रीय उद्यान। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है हमारा? महाराष्ट्र में। और ये किसके लिए है? चीता, सांभर, भालू के लिए। ठीक है, तंसा अभ्यारण्य। तंसा अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? महाराष्ट्र। और ये किसके लिए है? तेंदुआ, सांभर, चीतल के लिए। ठीक है, आगे हमारा बेरीबिली राष्ट्रीय उद्यान। बेरीबिली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? महाराष्ट्र। और ये किसके लिए संरक्षित है? लंगूर, हिरण, सांभर के लिए। आगे हमारा अबोहर अभ्यारण्य। अबोहर अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? पंजाब में। और ये किसके लिए संरक्षित है? सुअर, हिरण, कबूतर के लिए। ठीक है, अगला है हमारा चिल्का अभ्यारण्य। चिल्का अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? उड़ीसा में। ठीक है, और ये किसके लिए संरक्षित है? क्रेन, जलकोआ पक्षियों के लिए। ठीक है, सिमलीपाल अभ्यारण्य। सिमलीपाल अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? उड़ीसा में। ठीक है, और ये किसके लिए संरक्षित है? हाथी, बाघ, चीता। ठीक है, आगे हमारा वेदांतगल अभ्यारण्य। वेदांतगल अभ्यारण्य कहाँ है आपका? तमिलनाडु में। और ये किसके लिए संरक्षित है? जलीय पक्षियों के लिए। अगला है हमारा इंदिरा गांधी अभ्यारण्य। इंदिरा गांधी अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? तमिलनाडु में। और ये किसके लिए संरक्षित है? हाथी, बाघ, चीतल के लिए। ठीक है, अगला है हमारा मधुमलाई अभ्यारण्य। मधुमलाई अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? तमिलनाडु में। और ये किसके लिए संरक्षित है आपका? चीता, हाथी, गौर के लिए। ठीक है, अगला है हमारा दंपा अभ्यारण्य। दंपा अभ्यारण्य किसके लिए संरक्षित है? किस राज्य में है? मिजोरम। और किसके लिए संरक्षित क्षेत्र है? कोबरा, चीता, बिल्ली के लिए। ठीक है, अगला है हमारा पोरियर अभ्यारण्य। पोरियर अभ्यारण्य कहाँ है हमारा? केरल में। और ये किसकी किसकी किस प्राणी के संरक्षित है? चीता, हाथी, तेंदुए के लिए।
ठीक है, अगला है हमारा पराम्बीकुलम अभ्यारण्य, ये कहाँ है आपका? केरल में, और ये किसके लिए संरक्षित है आपका? चीता, हाथी, नीलगाय के लिए। ठीक है, अगला है हमारा कान्हा केसली राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा केसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश, और ये किसके लिए संरक्षित है? बाघ, चीतल, तेंदुआ के लिए। ठीक है, आगे हमारा पंचमढ़ी अभ्यारण्य। पंचमढ़ी अभ्यारण्य कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश, और ये किसके लिए संरक्षित है? बाघ, तेंदुआ, सांभर के लिए। ठीक है, आगे हमारा दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? जम्मू कश्मीर, और ये किसके लिए है? तेंदुआ, भालू, हिरण के लिए। ठीक है, अगला है हमारा किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है हमारा? जम्मू कश्मीर, और ये किसके लिए है? हिरण, याक, गधा। ठीक है, अगला है हमारा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है आपका? मध्य प्रदेश। बाघ किसके लिए है? बाघ, तेंदुआ, भालू के लिए। ठीक है, आगे हमारा नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ है आपका? कर्नाटक में, और ये संरक्षित प्राणी क्या है इसमें? चीता, हाथी, भालू। ठीक है, ये हमारे आज का मोस्ट टॉपिक था जो आपको हमने कराया। ठीक है, इसको आप देख लीजिए, पीडीएफ इसकी डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए आप। ठीक है, और इसको याद कर लीजिए। आपको जब याद हो जाएगा तो इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। इसमें अधिकतर सभी जितने भी अभ्यारण्य हैं सभी को कवर किया गया है। ठीक है, इसकी पूरी जानकारी हम आपको जब पढ़ाएंगे पूरा विस्तार से उसके बारे में देंगे। अभी तो हम आपको सब मेन मेन टॉपिक लेके आ रहे हैं। ठीक है, तो और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। जल्दी मिलेंगे आपको एक नए टॉपिक पे वीडियो लेकर के। धन्यवाद।